हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे ये डिज़ाइन। दो सिलाइयों का ये डिज़ाइन है। आप इस डिज़ाइन को किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। इस तरह से बन के आता है ये, और बैक साइड इसका इस तरह से बन के आता है। दो सिलाइयों का बेहद आसान डिज़ाइन, आइए सीखते हैं। दो फंदे हम उल्टा बना लेंगे। इस दो फंदे साइड में साइड में हमने दो फंदे उल्टा बनाना है। धागा को आगे की तरफ़ रखेंगे, नहीं, धागा को अपनी तरफ़ ही रखेंगे और इधर हम इस तरह से लेना है फंदा। यहाँ जाली बनाते हुए इस दो फंदे को एक बार ऐसे लिया, फिर एक बार धागा अपनी तरफ़ रख के दो फंदे के ये चार फंदे बनाने हैं। इस तरह से दो फंदे के चार फंदे बन गए। एक, दो, तीन, चार। धागा को फिर अपनी तरफ़ रखेंगे और इधर सीधा बनाते हुए एक ही जाली बन गई। एक बार ये सीधा बनाया। इस तरह से एक बार धागा को अपनी तरफ़ रख के दो फंदे के चार फंदे बन गए हैं। पूरी सिलाई में हम यही रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ़ रखेंगे, इसको सीधा बनाते हुए एक जाली निकल गई है। फिर इस तरह से लेके एक बार अपनी तरफ़ धागा लेके एक बार सीधा बना लेंगे। तो दो फंदे के ये चार फंदे बन चुके हैं। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, इसको इस तरह से सीधा लेना है। सीधा बनाते हुए इसको सीधा बना देंगे एक बार। एक बार अपनी तरफ़ धागा रखेंगे, एक बार और सीधा बना लेंगे। इस तरह हमारे ये चार फंदे, दो फंदे के चार फंदे बन गए हैं। धागा अपनी तरफ़ रखेंगे, इन दोनों फंदों को इस तरह लेना है। एक बार धागा को अपनी तरफ़ लेंगे, फिर इसको सीधा बना लेंगे। दो फंदे के ये चार फंदे बन चुके हैं। एक, दो, तीन, चार। इस साइड में दो फंदे उल्टे बनाने हैं। इस तरह से साइड साइड में दो फंदे उल्टे लेने हैं। डिज़ाइन की पहली रो, रॉन्ग साइड डिज़ाइन की दूसरी रो, इन दोनों फंदों को उल्टा उल्टा करके बना लेंगे। एक, दो, यहाँ जो चार फंदे हैं इसको हम दो दो करके इस तरह से घटा लेंगे। एक बार दो का एक कर लेंगे। जो चार फंदे हैं इसको फिर हम इस तरह से दो दो करके घटा लेंगे। एक बार इसको घटाया, दो फंदा, इस तरह से दो दो फंदे करके रॉन्ग साइड से हमने घटाना है, दो दो फंदे करके ये इस तरह से दो का एक बना लेंगे। ये चार फंदे हैं, इसमें भी हम दो का एक बना लेंगे। और ये साइड वाले दो फंदे इसको हम उल्टा बना लेंगे। ये इस तरह से बन के आएगा। दो सिलाई में और बता देती हूँ। पहला वाला दो फंदे उल्टे बनाने हैं, दो फंदा उल्टा, धागा को अपनी तरफ भी रखेंगे और यहाँ इस तरह से लेके जाली बनाते हुए इसको इस तरह से सीधा बना लेंगे। एक बार धागा अपनी तरफ लेंगे, एक बार और हम सीधा बना लेंगे। तो दो फंदे के चार फंदे बन गए हैं। धागा को अपनी तरफ लेंगे और इन दोनों फंदों को सीधा बनाते हुए इस तरह से जाली बनाते हुए इनको सीधा बना लेंगे। एक बार धागा अपनी तरफ और लेंगे और इन दोनों फंदों को इस तरह से बना लेंगे। दो फंदे के चार फंदे बन गए हैं। धागा को अपनी तरफ लेंगे, इन दोनों फंदों को इस तरह से लेके ये इधर जाली बन गई है। जाली बनाते हुए इस फंदे को हम सीधा बना लेंगे। एक बार धागा अपनी तरफ लेंगे, एक बार और इस दोनों फंदों को सीधा करके बना लेंगे। ये चार फंदे हमारे कंप्लीट हो गए। एक, दो, तीन, चार फंदे बन गए हैं। धागा को अब आगे की तरफ अपनी तरफ लेंगे। इन दोनों फंदों को इस तरह से लेना है, जाली बनाते हुए इसको इस तरह से बनाना है। एक बार धागा अपनी तरफ और लेंगे और इसको फिर एक बार और सीधा बना लेंगे। दो फंदे के ये चार फंदे बन गए हैं। धागा अपनी तरफ रखेंगे, इस तरह से एक बार ऐसे लेंगे, धागा अपनी तरफ लेके एक बार और इसको सीधा बना लेंगे। दो फंदे के चार फंदे बन गए हैं। साइड वाले दो फंदे हैं, इसको हम उल्टा उल्टा करके बना लेंगे। दूसरी रो रॉन्ग साइड, इन दोनों फंदों को उल्टा बना लेंगे और जो चार फंदे इनमें से दो दो फंदे करके दो फंदे का एक फंदा घटा लेंगे इसको। दो फंदे का एक फंदा, इधर भी दो फंदे का एक फंदा बना लेंगे। वापस हमारे दो फंदे के दो फंदे बन गए हैं।
इस तरह से इन दोनों फंदों का एक फंदा बना लेंगे। जो चार फंदे हैं इन दोनों को पहले दो का एक बना लेंगे, फिर इस दो का एक बना लेंगे। रॉन्ग साइड में हमने यही रिपीट करना है, दो फंदे का एक फंदा बनाना है। ये जो दो फंदे हैं इनको हम उल्टा उल्टा करके बना लेंगे। दो सिलाइयों का बेहद आसान डिज़ाइन है, आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसको अप्लाई कर सकते हैं। इस तरह से बन के आता है फ्रेंड्स, ये पूरा बन के ये इस तरह से दिखता है। आप लेडीज़ कार्डिगन में भी अप्लाई कर सकते हैं, जेंट्स स्वेटर में भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। पूरा बन के इस तरह से दिखता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। Thank you. फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।